जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साल 2022 के मकर राशिफल के बारे में। मकर राशि के लोगों के लिए साल 2022 कैसा रहेगा, कौन ग्रह कहाँ स्थित होगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा, जानेंगे आपका पारिवारिक जीवन कैसा होगा, करियर में क्या उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी होगी, शिक्षा में क्या परिवर्तन होंगे, प्रेम संबंध और स्वास्थ्य पर क्या असर पड़ेगा, और जानेंगे साल 2022 में कब क्या खास होगा और क्या सावधानियाँ रखनी होंगी। जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। मकर राशि के लोगों के लिए साल 2022 हर तरह से अनुकूल साबित होगा। साल की पहले तीन महीनों में ग्रहों की स्थिति इस बात की ओर इशारा करती है कि इस अवधि में आप सुखी और आरामदायक जीवन व्यतीत करेंगे और साल के दूसरी तिमाही में आपको अपने निजी और पेशेवर जीवन में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। तो इस अवधि में आप धैर्य से काम लें, कोई भी फैसला सोच समझ करें, जल्दबाजी में कोई फैसला ना लें। और जैसे जैसे साल 2022 अंत के करीब आएगा, यानी इस साल का जो समाप्ति होगी वो आपके लिए अच्छी होगी, क्योंकि इस दौरान आपकी अपनी बाधाएं, समस्याएं, परेशानियां जड़ से खत्म होती हुई नजर आएंगी। साल 2022 का शुरुआती समय यानी जनवरी का महीना आपके लिए बेहतर साबित होगा, क्योंकि इस दौरान आप शारीरिक रूप से स्वस्थ रहेंगे और जनवरी के महीने में ही आप अपने साल भर के खर्चों की योजना बना लें और सेविंग पर ध्यान दें, क्योंकि जनवरी मध्य में आपको अपने नज़दीकियों के ऊपर धन खर्च करना पड़ सकता है, जिससे आपका संतुलन बिगड़ सकता है। तो यहाँ थोड़ा सा खर्चों पर ध्यान देना होगा। फरवरी और मार्च का महीना प्रेम करने वालों के लिए बहुत सुखद रहेगा। साथ ही इस दौरान मकर राशि के वो लोग जो सिंगल हैं यानी अविवाहित हैं, उन्हें इस दौरान विवाह के प्रस्ताव मिलने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। इस राशि के सिंगल लोगों को कोई प्रेमी मिल सकता है और इस महीने में आपको थोड़ा चौकन्ना भी रहना होगा, क्योंकि आपको इस दौरान करियर में प्रगति करने के नए अवसर प्राप्त मिले होंगे। यदि आप लापरवाही बरतेंगे तो ये अवसर आप गंवा सकते हैं। मई और जून का महीना मकर राशि के लोगों के लिए रोमांस के हिसाब से अनुकूल रहेगा, जिसकी वजह से आपके एक दूसरे के साथ संबंध अच्छे होंगे, मजबूत होंगे और प्रेम जीवन से जुड़े हुए लोग वैवाहिक जीवन तक पहुंच सकते हैं। वहीं जून के महीने में मकर राशि के लोग ऊर्जा से भरपूर होंगे, काम काज में मन लगेगा और अपने कार्य को समय पर पूरा करने में सक्षम होंगे। सितंबर और अक्टूबर के महीने में पेशेवर जीवन में स्थिरता लाने के समाधान में सफल होंगे। साथ ही इस दौरान आपके सहयोगियों का पूरा समर्थन आपको मिलेगा और अक्टूबर के महीने में आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहना होगा। इस दौरान आप वसायुक्त और उच्च कैलोरी वाले भोजन से थोड़ा सा परहेज करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। और साल के अंत का टीम वर्क यानी संगठन के रूप में किया गया कार्य फायदेमंद होगा। मकर राशि के वो लोग जो करियर में बदलाव चाहते हैं या स्थानांतरण के इच्छुक हैं, उन्हें सफलता प्राप्त होगी। और इस साल के अंत में आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जिससे आपका कुछ धन भी खर्च होगा। यह अवधि आपके लिए काफी अनुकूल साबित होगी। यदि समय का सदुपयोग करेंगे, सही दिशा में मेहनत के जरिए आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। ग्रहों की स्थिति आपके पक्ष में होगी, आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने का कार्य करेगी। साल 2022 में मकर राशि के लोग अपनी मेहनत और लगन के बल पर कई बड़ी उपलब्धियाँ हासिल कर सकते हैं। हालाँकि कार्य की अधिकता के कारण आप तनाव भी महसूस कर सकते हैं, लेकिन आप अपनी मेहनत के दम पर समय पर पूरा करने में कामयाब होंगे और भविष्य में आपको इसका लाभ भी अवश्य मिलेगा। पेशेवर जीवन में तरक्की के कई मौके आपको मिलेंगे। इस दौरान आप किसी भी कार्य में एकाग्रित होकर कार्य करें तो आप वहाँ सफलता प्राप्त करेंगे। और आने वाला नया साल यानी 2022 में आप अपनी रुचि और शौकों को लेकर उत्साहित होंगे। और अन्य सालों की अपेक्षा मकर राशि के लोगों के लिए यह साल शांत रहने की संभावना होगी। यानी इस साल आपको अपने भविष्य के बारे में सोचने का काफी समय मिलेगा और अपने करियर में स्थिरता लाने के लिए सकारात्मक प्रयास करते हुए नजर आएँगे। मकर राशि से जुड़े हुए वो लोग यानी वो छात्र जो किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों में जुटे हैं, उन्हें इस साल सफलता मिलने की प्रबल संभावना होगी। इस साल आप अपना पूरा ध्यान अपने लक्ष्य पर रखें तो यह साल आपको आपकी मेहनत के अनुरूप फल अवश्य देगा। और आर्थिक तौर पर आप अपने आप को सुरक्षित महसूस करेंगे। इस साल कुछ खर्चे तो बढ़ेंगे, लेकिन आय भी निरंतर बढ़ते ही रहने की संभावना रहेगी, जिससे आय और व्यय के बीच एक संतुलन बना रहेगा। फिर भी कोशिश करें कि आप फिजूल खर्चे से बचें। और साल की शुरुआत में आप नए आय के स्रोत ढूँढने में सफल होंगे। साथ ही आप कुछ महँगी वस्तुएँ भी खरीदेंगे और कुछ चीज़ों में निवेश भी करेंगे, जैसे कि संपत्ति, जमीन, वाहन आदि में, और यह निवेश आपके लिए फायदेमंद साबित होगा।
मकर राशि के पंचम भाव में राहु के स्थित होने से आपकी संतान पर इसका कुछ नकारात्मक प्रभाव भी देखने को मिल सकता है। मार्च के बाद इस स्थिति में सुधार भी होने की संभावना रहेगी। 2022 का उत्तरार्ध आपके लिए संतान के लिहाज से अनुकूल साबित होगा। साल 2022 के अंतिम कुछ महीनों में आपकी इच्छा भी पूर्ण होगी, आपके संतान को मनचाहा परिणाम प्राप्त होगा और आपकी संतान पर आपको गर्व होगा। परिवार में खुशी का माहौल होगा, क्योंकि यहाँ शुक्र आपके बारहवें भाव में होगा, तो यहाँ आपसी संबंध मजबूत होंगे, प्यार भरे रिश्ते होंगे। इस राशि के लोग जिनकी पैतृक संपत्ति संबंधी कुछ मामले अटके हुए हैं, इस साल उनकी समाधान होने की पूरी संभावना होगी। मकान, वाहन और संपत्ति के हिसाब से अप्रैल महीने के बाद का जो समय होगा वो आपके लिए बेहतर साबित होगा। इस दौरान आपको अचानक लाभ की प्राप्ति होगी जो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करेगी। इस दौरान आप गोल्ड ज्वेलरी यानी आभूषण खरीदने में भी सफल होंगे। 2022 की शुरुआत में आपकी राशि में शनि के स्थित होने की वजह से आय में वृद्धि होगी और कई स्रोतों से धन अर्जित करने में भी सफल होंगे। अप्रैल से अगस्त महीने के बीच की अवधि आपको आर्थिक स्थिति के दृष्टिकोण से अच्छे परिणाम देगी। इस दौरान आपकी कोशिश आपको अच्छा फल प्राप्त करने में आपकी मदद करेगी। नौकरी पेशे से जुड़े हुए लोगों को पदोन्नति मिलने की प्रबल योग बनेंगे और साल की शुरुआत में राहु आपके पंचम भाव में स्थित होगा, शनि आपके प्रथम भाव में, जिसकी वजह से आपको मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। इस दौरान अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा और अपनी दिनचर्या में कुछ अच्छी आदतों को शामिल करना होगा ताकि आप स्वस्थ रहें। मकर राशि के लोगों का पसंदीदा अंक 10 या 4 है और इस राशि का स्वामी ग्रह शनि है, तो 2022 पर बुध का आधिपत्य रहने वाला है। शनि और बुध आपस में मित्रतापूर्ण संबंध रखते हैं, तो इस राशि के लोगों को यह साल बेहतर परिणाम देने वाला होगा। निजी और पेशेवर जीवन दोनों ही काफी बेहतर रहेंगे और 2022 में जीवन में कई बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। कुछ महत्वपूर्ण उपलब्धियां आपको प्राप्त होंगी। इस दौरान मकर राशि के लोगों को भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए, दुर्वा व मोदक अर्पित करें, मंगलवार को हनुमान चालीसा का पाठ करें तो परेशानियां दूर होंगी और शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।